नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 22 July 2020 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। आज चार इश्यूज हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे चाइना को काउंटर करने से संबंधित पॉलिसी के बारे में। दूसरे नंबर पे हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे रीपर्पस्ड मेडिसिन के बारे में। तीसरे नंबर पे हम गवर्नर के रोल से संबंधित आर्टिकल को डिस्कस करेंगे और इस इशू को डिस्कस करते वक्त हम बेसिक्स भी डिस्कस करेंगे, यानी गवर्नर का रोल कैसे होना चाहिए, क्यों गवर्नर को लेके कंफ्लिक्ट पैदा होता है सेंटर और स्टेट के बीच, डिटेल से इस इशू को हम रिवाइज करेंगे। सबसे लास्ट में डेटा रेगुलेशन से संबंधित एक आर्टिकल को भी हम डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल इंडिया और चाइना रिलेशंस के बारे में है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल एम के नारायणन के द्वारा लिखा गया है। ये देखो, हमारे देश के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे 2005 से लेकर 2010 के बीच। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की पोस्ट पर आज के समय में अजीत डोभाल हैं। शुरुआत में इनके द्वारा आर्टिकल में कहा जाता है, इंडिया चाइना बॉर्डर पर अभी भी पूरी तरह से डिसएंगेजमेंट नहीं हुआ है दोनों देशों की फोर्सेस का। कुछ एरियाज ऐसे हैं जैसे हॉट स्प्रिंग्स, इसके बाद पेंगोंग सो लेक रीजन, सबसे लास्ट में दपसांग प्लेन्स। इन एरियाज में अभी भी चाइनीज ट्रूप्स की प्रेजेंस है। अभी भी फिंगर फोर से लेके फिंगर एट के बीच इंडियन ट्रूप्स पेट्रोलिंग नहीं कर पा रही हैं। हालांकि देखो, सरकार की तरफ से कुछ डिटेल्स नहीं जारी की गई हैं, बट जो मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं उनके अनुसार कुछ एरियाज में बफर इस्टाब्लिश करने पर सहमति बनी है। एम के नारायणन कहते हैं, देखो बफर के लिए सहमत होना ये इंडिया के हित में नहीं है, क्योंकि चाइना जो है वो दो स्टेप आगे एक स्टेप पीछे की रणनीति फॉलो करता है। मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं। मान लीजिए ये एलएसी है, एक साइड इंडिया है, दूसरी तरफ चाइना है। चाइना क्या करेगा, अपनी फोर्सेस के साथ मान लीजिए चार किलोमीटर आगे आ गया इंडियन साइड में, तो इंडिया वाले बोलेंगे कि भैया आप इतनी आगे आ गए हो, आप अपनी फोर्सेस को पीछे लेके जाओ। नेगोशिएशंस होंगी। चाइना चार किलोमीटर जितना वो आगे आया है, चार किलोमीटर पीछे नहीं जाएगा। चाइना बोलेगा हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे, दो किलोमीटर। तो चार किलोमीटर आगे आया था, दो किलोमीटर पीछे गया, लेकिन फाइनली यानी इवेंचुअली दो किलोमीटर तो फिर भी आगे रहा ना चाइना। बफर जोन में देखो ये डिसाइड होता है ना तो भैया आप पेट्रोलिंग कीजिए इस एरिया में, ना ही हम करते हैं, क्योंकि एलएसी को लेके परसेप्शंस अलग-अलग हैं। मान लीजिए ये एलएसी है, दो किलोमीटर एलएसी के इस साइड, दो किलोमीटर इस साइड, ना तो चाइना की ट्रूप्स के द्वारा पेट्रोलिंग की जाएगी, ना ही इंडिया की ट्रूप्स के द्वारा। अब देखो यहाँ पे एक्सपर्ट्स के अलग अलग व्यू हैं। कुछ एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि बफर जोन इस्टाब्लिश करने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि इस एरिया में पहले दोनों देशों की फोर्सेस के द्वारा पेट्रोलिंग की जाती थी और अब यह डिसाइड हो रहा है ना हम पेट्रोलिंग करेंगे ना आप करेंगे। लेकिन कुछ दूसरे एक्सपर्ट्स ऐसे भी हैं जो बोलते हैं ये इंडिया की गलती है, इंडिया अपने ही एरिया को as a buffer zone establish कर रहा है। पहले जहां पर इंडिया की फोर्सेस के द्वारा पेट्रोलिंग की जाती थी, अब वहां पे इंडिया की फोर्सेस के द्वारा पेट्रोलिंग नहीं की जा सकेगी, इसलिए बफर जोन इस्टाब्लिश करना गलत है। तो बफर जोन को लेके विभिन्न एक्सपर्ट्स की राय अलग अलग है। एम के नारायणन ये भी बोलते हैं अगर देखो हम चाइना की ट्रूप्स जो अभी फिलहाल इंडिया की टेरिटरी में हैं उनको वापस भेजने में कामयाब नहीं हो पाते हैं और चाइना अपने मंसूबों में कामयाब हो जाता है, तो ये पहली बार होगा कोंगका पास के वेस्ट में चाइना की ट्रूप्स लोकेटेड होंगी। देखो हमें चाइना की प्लानिंग को समझना होगा। हमारे देश में कुछ स्ट्रेटेजिक एक्सपर्ट्स और इवन वेस्टर्न प्रोपेगेंडा ये कहता है चाइना हमारी टेरिटरी को हड़पना चाहता है, इसी वजह से चाइना ने मेटिकुलस यानी काफ़ी गहराई से प्लानिंग की और एलएसी पर काफ़ी सारी लोकेशंस पर अपनी ट्रूप्स को आगे भेज दिया इंडिया की साइड। ये स्पॉन्टेनियस नहीं हो सकता, काफ़ी प्लानिंग के साथ चाइना ने ये किया है और चाइना हमारी टेरिटरी हड़पना चाहता है। बट राइटर का व्यू थोड़ा अलग है। राइटर कहते हैं देखो सिर्फ थोड़ी सी टेरिटरी हड़पने के लिए चाइना इतना बड़ा कदम नहीं उठाएगा। चाइना के दिमाग में कुछ और चल रहा है जिसकी वजह से चाइना ने उन्नीस सौ तिरानवे, छियानवे, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार तेरह के एग्रीमेंट्स जो थे बॉर्डर पर पीस इस्टाब्लिश करने को लेके उनको एकदम से छोड़ दिया और गलवान वैली में वायलेंट इंसिडेंट हैपन हुआ पंद्रह जून को। चाइना के दिमाग में ये चल रहा है कि यूएसए को रिप्लेस करके सुपर पावर बनना है और एशिया में, पूरे एशिया में अपना इन्फ्लुएंस इस्टाब्लिश करना है। हाँ, इतना जरूर है चाइना फिलहाल इंडिया के साथ फुल फ्लैज वार नहीं चाहता है, क्योंकि चाइना की अपनी कैलकुलेशंस हैं, चाइना का अपना प्लान है 2025 का मेड इन चाइना और 2035 का चाइना स्टैंडर्ड्स है। चाइना अपने इन प्लान्स को खतरे में नहीं डालेगा इंडिया के साथ युद्ध लड़के। तो क्वेश्चन अब ये उठता है इंडिया चाइना का कैसे सामना करें फिलहाल की सिचुएशन में। इसके लिए एम के नारायणन काफी सारे स्टेप्स सजेस्ट करते हैं। पहला सजेशन, देखो एक प्रपोजल था कि इंडिया चाइना बॉर्डर पर ऑफेंसिव ऑपरेशंस के लिए special mountain strike corps division establish की जाए। बाद में इस प्रपोजल को छोड़ दिया गया और इस माउंटेन स्ट्राइक कॉर्प्स डिवीजन को नहीं इस्टाब्लिश किया गया। तो एम के नारायणन सजेस्ट करते हैं इस प्रपोजल को रिन्यू किया जाए और माउंटेन स्ट्राइक कॉर्प्स डिवीजन को इस्टाब्लिश किया जाए। इससे एक डेटरेंस क्रिएट होगी। काफ़ी सारे आप स्टेट ऑफ आर्ट वेपन्स इकट्ठा कर लो, उससे इतनी डेटरेंस क्रिएट नहीं होगी चाइना में जितने की इस special mountain strike corps division के इस्टाब्लिश करने से होगी, ऐसा राइटर सजेस्ट करते हैं। राइटर ये भी बोलते हैं, देखो मिलिट्री अगर स्ट्रोंग होती है तो किसी भी देश की पावर का ये एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, बट स्ट्रॉन्ग मिलिट्री को मेंटेन करना अलग चीज़ है और उस मिलिट्री को इस्तेमाल करना ये एक अलग चीज़ है। पाकिस्तान के संदर्भ में अगर हम मिलिट्री का इस्तेमाल करते हैं तो ठीक है, बट चाइना के संदर्भ में हमारे पास जो दूसरे ऑप्शंस हैं हमें उनको भी एक्सप्लोर करना चाहिए। इसके बाद आता है दूसरा सजेशन। अभी एलएसी पर जो कुछ हो रहा है उसको आप डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से बिल्कुल अलग कर दो, क्योंकि देखो आप डोमेस्टिक पॉलिटिक्स को ध्यान में रख के अगर एलएसी पर पीस इस्टाब्लिश करने की कोशिश करते हो तो हो सकता है आप बेहतर डिसीजन ना ले पाओ जो देश के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है। तो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स को आप इससे बिल्कुल अलग कर दो और ओपोजिशन को भी ये सोचना चाहिए कि इस इशू पर बार-बार सरकार को क्रिटिसाइज ना करें, क्योंकि देखो ये एक ऐ-, ऐसे इश्यूज हैं जिनको सोल्व करने में समय लग सकता है। इंडिया काफ़ी सारे ऑप्शंस को यूटिलाइज कर सकता है, लेकिन अगर ओपोजिशन पार्टीज बार-बार इस इशू को उठाएंगी तो सरकार प्रेशर में आएगी और सरकार शॉर्ट टर्म अप्रोच पे फोकस करेगी, ना कि लॉन्ग टर्म अप्रोच पर। नेक्स्ट सजेशन, डिप्लोमेटिक ऑप्शंस का इस्तेमाल करना। देखो अभी मेजर कंट्रीज जो हैं वो चाइना के अगेंस्ट हैं काफ़ी सारे रीजंस के कारण। एक तो कोविड नाइन्टीन की महामारी के मामले में चाइना काफ़ी ज़्यादा ओपेक रहा, ट्रांसपेरेंसी नहीं थी चाइना में। दूसरा, चाइना की अभी काफ़ी सारे देशों के साथ तनातनी, यानी चाइना की एग्रेसिवनेस ना सिर्फ इंडिया के साथ बल्कि साउथ चाइना सी और दूसरे रीजन्स में। तो इंडिया डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव को लॉन्च कर सकता है। डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव का मतलब है set of actions to influence large number of people, मतलब बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे देशों को इन्फ्लुएंस करने के लिए कई सारे एक्शंस लेना। फॉर एग्जांपल, अलग अलग मिनिस्ट्रीज के जो मिनिस्टर्स हैं हमारे देश में, या फिर business leaders, persons of international standing, ये सब सेम इशू पर बोलेंगे कि एलएसी पर देखो चाइना एग्रेसिवनेस शो कर रहा है, तो इंटरनेशनल ओपिनियन जो है हमारे पक्ष में मुड़ जाएगी। अगर हम सही ढंग से वर्ल्ड को ये कन्विंस करा पाने में कामयाब हो पाते हैं, इंडिया पीस चाहता है बट चाइना पीस नहीं चाहता है, चाइना एक्सपेंशनिस्ट टेंडेंसीज को फॉलो कर रहा है। इसके बाद नेक्स्ट सजेशन, नैम। देखो, नैम को इस्टाब्लिश करने में इंडिया की अहम भूमिका नहीं थी। हम बहुत सारे देशों को एड भी देते हैं जो नैम में शामिल हैं, खास करके अफ्रीकन कंट्रीज और एशियन कंट्रीज। वैसे तो देखो चाइना भी बहुत ज़्यादा एड देता है और बहुत सारे ये देश चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में भी शामिल हैं, बट इंडिया की जो एड है, इंडिया की जो मदद है इन देशों को, वो विदाउट स्ट्रिंग्स हैं, बिना किसी कंडीशंस के हैं। और चाइना की जो एड है वो किसी मोटिव के साथ है। चाइना इन देशों में पॉलिटिकल और इकोनॉमिक अपना इन्फ्लुएंस इस्टाब्लिश करना चाहता है, तो ये देश हमारी मदद कर सकते हैं। देखो, ये थोड़ी सी आइडियल सोच है। आपको याद होगा जिस दिन गलवान वैली की घटना सामने आई थी, उन्हीं दिनों में एम के नारायणन का आर्टिकल छपा था कि चाइना हमारे साथ इसलिए टेंशन्स क्रिएट कर रहा है क्योंकि हम यूएसए के पाले में जा रहे हैं और हमें डराने के लिए कि हम यूएसए के पाले में ना जाएं। तो उसके बाद एम के नारायणन का काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी किया गया था कुछ एक्सपर्ट्स के द्वारा कि अभी भी इंडिया पुरानी सोच में बंधा हुआ है, नैम पूरी तरह से इरेलीवेंट है, बट फिर भी जो पूर्व नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र यानी एम के नारायणन, जिन्होंने आज ये आर्टिकल लिखा है, ये नैम की वकालत कर रहे हैं। ऑलरेडी इंडिया को इससे काफ़ी नुकसान हुआ है, फिर भी ये नैम की वकालत कर रहे हैं। लेकिन आज एक बार फिर से ये अपने आर्टिकल में नैम का ही समर्थन करते हैं। इनके अनुसार नैम इंडिया के लिए अभी भी उपयोगी साबित हो सकता है। नेक्स्ट सजेशन, देखो आज के इस युग में मैसेजिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज का युग सोशल मीडिया का युग है, तो हमें टेक्नोलॉजी का सहारा लेना होगा पूरे वर्ल्ड में ये मैसेज भेजने के लिए कि भैया देख लो, इंडिया की जो इंटेंशंस हैं वो पीस वाली हैं, बट चाइना की जो पॉलिसीज़ हैं वो एग्रेसिव हैं। तो हमें हमारी मैसेजिंग कैपेसिटी को मजबूत करना होगा। नेक्स्ट सजेशन, हमें देखो कुछ अपने पुराने एलाई कंट्रीज़ के साथ जैसे ईरान, वियतनाम, इनके साथ रिश्ते और ज़्यादा मजबूत करने होंगे। दूसरा, नेपाल और बांग्लादेश जो इस प्रकार के हमारे पड़ोसी देश हैं, इनके साथ भी हमें अपने रिश्ते इंप्रूव करने होंगे। पिछले कुछ सालों में हुआ क्या है, वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ रिश्ते इंप्रूव करने पर हमने ज़्यादा फोकस किया है, फॉर एग्जांपल क्वाड। लेकिन वियतनाम, ईरान, नेपाल, बांग्लादेश, इन देशों के साथ भी चाइना काफ़ी एग्रेसिव है। इनमें से कुछ देश ऐसे हैं जिनमें चाइना की जो इंटरफेरेंस है वो बढ़ती जा रही है, फॉर एग्जांपल नेपाल। तो हमें इन देशों का साथ देना चाहिए चाइना की एग्रेसिवनेस को काउंटर करने के लिए। इसके बाद राइटर सजेस्ट करते हैं, देखो हमारी स्ट्रेंथ जो है वो यूनिटी में है। अगर इंडिया यूनाइटेड है, अगर इंडिया रिजिलियंट है, रिजिलियंट का मतलब होता है बड़े से बड़े शोक को आसानी से एब्जॉर्ब कर लेना। मान लीजिए जापान में जो बिल्डिंग्स हैं वो इस प्रकार से बनी होती हैं कि भूकंप भी आता है तो भूकंप का ज़्यादा असर नहीं होता है, मतलब जापान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो रिजिलियंट है अर्थक्वेक के अगेंस्ट। तो अगर इंडिया एकजुट है तो ये इंडिया की सबसे बड़ी ताकत होगी as comparison to cooperation with US या फिर दूसरे वेस्टर्न कंट्रीज। ये देश हमने इत, हमारी इतनी मदद नहीं कर सकते जो कि इंडिया अपने आप की करेगा अगर इंडिया एकजुट है। नेक्स्ट, देखो चाइना एक बात को नहीं समझता कि इंडिया की जो स्ट्रेंथ है वो अध्यात्म से आती है, इंडिया की रिलीजियस पॉलिसी से आती है, हमारा कल्चर काफ़ी ज़्यादा मजबूत है इससे आती है, हमारी सिविलाइजेशनल हेरिटेज से आती है। तो इसी गुणों पे काम करते हुए हमने दलाई लामा को शरण दी थी 1959 में। बट देखो पिछले दो तीन सालों में क्या हुआ है, चाइना आ, हमने दलाई लामा को कम इंपॉर्टेंस देनी स्टार्ट कर दी है चाइना के दबाव के चलते। लेकिन हमें अब इस पॉलिसी को फिर से रिवर्स करने की आवश्यकता है, दलाई लामा को हमें फिर से इंपॉर्टेंस देने की आवश्यकता है। लास्ट सजेशन, देखो हिमालयन बुद्धिज्म को चाइना खत्म करना चाहता है, तिब्बत में भी बुद्धिज्म को चाइना खत्म करना चाहता है, बट इंडिया काफी स्टेप्स ले सकता है हिमालयन बुद्धिज्म को और ज़्यादा प्रोमिनेंट बनाने के लिए। तो ये सारे स्टेप्स इंडिया के द्वारा लिए जा सकते हैं फिलहाल की सिचुएशन में चाइना का सामना करने के लिए। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल रीपर्पज्ड मेडिसिन के बारे में है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले आप एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, रीपर्पज्ड मेडिसिन कौन सी होती हैं?
देखो, वो मेडिसिन्स जिन्हें ऑलरेडी अप्रूवल मिला होता है किसी दूसरे डिजीज़ के इलाज के लिए, बट बाद में पता लगता है कि इस मेडिसिन का किसी दूसरे डिजीज़ के इलाज के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, तो वो होती हैं रीपर्पस्ड मेडिसिन्स। एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें, फेविपिराविर, रेमडेसिविर और इसके अलावा एक और मेडिसिन है इटोलिजुमैब। ये मेडिसिन्स एग्जाम्पल्स हैं रीपर्पस्ड मेडिसिन्स के। पहले कुछ और डिजीज़ के इलाज के लिए इनका इस्तेमाल किया जा रहा था, बट अब कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए भी इन मेडिसिन्स को अप्रूवल मिल गया है, मतलब ये रीपर्पस्ड मेडिसिन्स हैं। राइटर का कंसर्न देखो ये है, जो ये रीपर्पस्ड मेडिसिन्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव बिक रही हैं। काफ़ी सारा डेटा दिया जाता है, ये डेटा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, बट आप एसेंस समझने की कोशिश कीजिए। जैसे देखो हमारे देश में हीटरो ये रेमडेसिविर मेडिसिन को मैन्युफैक्चर कर रही है, इनको अप्रूवल मिला है। ये 10 एम जी इंजेक्शन वायरल की कीमत इन्होंने रखी है 5400 और सिप्ला ने कीमत रखी है 4000 पर वायरल। अब देखो एक इंजेक्शन से तो ठीक होगा नहीं, और वैसे भी मतलब वो बाद में आएगा कि इनकी एफिशिएंसी बहुत कम है, अभी प्रूवन नहीं है कि इनकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। अगर यही एफिशिएंट हो कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए तो फिर दुनिया नई वैक्सीन्स के पीछे क्यों भागेगी? तो कहने का मतलब यही है ना, ये जो रीपर्पस्ड मेडिसिन्स हैं इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए। हाँ, डेथ रेट थोड़ा सा ज़रूर कम हो सकती है, फिर भी ये जो मेडिसिन्स हैं इतना इतना महंगे बिक रही हैं, चौबीस हज़ार से लेके बत्तीस हज़ार का पूरा कोर्स, मतलब चार पाँच दिन जब तक डोज देनी पड़ेगी, जब तक इंजेक्शन लगेगा, तब तक पैंतीस हज़ार के आसपास खर्चा आ जाएगा। तो आप बताइए आम आदमी इतना पैसा अफोर्ड कर सकता है? नहीं कर सकता है। तो इसीलिए काफ़ी सारे देशों ने क्या किया है, for example Canada, Chile, Germany, इन्होंने अपने अपने डोमेस्टिक लेजिस्लेशंस की सहायता से इन रीपर्पस्ड मेडिसिन्स के जो दाम हैं वो कम करने की कोशिश की है। बट इंडिया में अभी तक ऐसा कोई प्रयास नहीं हुआ है। बट देखो जो पेटेंट एक्ट 2005 है, उस पेटेंट एक्ट 2005 में हमारे पास भी प्रोविजन है कंपलसरी लाइसेंसिंग का। हम किसी दूसरी कंपनी को कंपलसरी लाइसेंस दे सकते हैं, बोल सकते हैं कि भैया आप ये मेडिसिन्स बनाइए और कीमत आप इसकी बहुत कम रखिएगा, क्योंकि वास्तव में देखो इन मेडिसिन्स की मैन्युफैक्चरिंग में इतना पैसा नहीं आता जितना कि इन्होंने रेट रखा गया है, रखा हुआ है। लेकिन वही बात जो लॉजिक दिया जाता है कि जो कंपनीज ये मेडिसिन्स बनाती हैं उनके द्वारा काफ़ी बार रिसर्च की जाती है, रिसर्च में बहुत पैसा लगता है, इनके कुछ प्रयास विफल हो जाते हैं क्योंकि मेडिसिन बन नहीं पाती, लेकिन पैसा तो लग गया होता है। तो इसलिए यही समय होता है रिसर्च पर रिसर्च पर जो पैसा खर्च किया गया है उसको निकालने का। बट राइटर कहते हैं देखो ये समय नहीं है, क्योंकि अभी महामारी का समय है, अभी आप प्रॉफिट पे ध्यान नहीं दे सकते, अभी आपका ध्यान होना चाहिए इस महामारी को कर्ब करने पर। तो इंडिया पेटेंट एक्ट 2005 में जो कंपलसरी लाइसेंसिंग का प्रोविजन है उसका इस्तेमाल कर सकती है और कुछ दूसरी कंपनीज को लाइसेंस दे सकती है कि आप बनाइए इन मेडिसिन को और रेट कम रखिए। और वैसे देखो जिन कंपनीज ने ओरिजिनली इन मेडिसिन को बनाया था, रेमडेसिविर, फेविपिराविर या फिर आइटोलिजुमैब, इन्होंने फिलहाल की सिचुएशन में कुछ जेनरिक मेडिसिन को मैन्युफैक्चर कंपनी वाली कंपनीज को भी लाइसेंस दिया है, वॉलंटरी लाइसेंस दिया है बिना किसी रॉयल्टी के। लेकिन ये एक प्रकार से उनकी चालाकी है, कार्टलाइजेशन है जेनरिक मेडिसिन को मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनीज के बीच और वो ओरिजिनल फार्मास्यूटिकल कंपनीज जिन्होंने मेडिसिन को बनाया था। कार्टलाइजेशन ये हो जाता है कि हम आपको वॉलंटरी लाइसेंस दे रहे हैं, इसके बावजूद आप कीमत ज़्यादा ही रखिएगा ताकि प्रॉफिट हमारे साथ भी आप शेयर कीजिए। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए राइटर फिर से बोलते हैं पेटेंट्स एक्ट 2005 में जो कंपलसरी लाइसेंसिंग का प्रोविजन है आप उसका इस्तेमाल करके दूसरी जो जेनरिक मेडिसिन को मैन्युफैक्चर वाली करने वाली कंपनीज हैं उनको लाइसेंस दे दीजिए ताकि इनके रेट कम हो और महामारी की सिचुएशन में पेशेंट्स की पहुंच तक हो ये मेडिसिन्स। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल गवर्नर से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में वेस्ट बंगाल के गवर्नर जगदीप धनखड़ ने होम मिनिस्टर अमित शाह से मुलाकात की और बताया वेस्ट बंगाल में सिचुएशन अभी काफ़ी ज़्यादा खराब हो गई है। देखो पिछले एक साल में जगदीप धनखड़ जो अभी वेस्ट बंगाल के गवर्नर हैं उन्होंने एक एक्टिविस्ट का रोल प्ले किया है। गवर्नर एक पावर सेंटर के रूप में काम नहीं कर सकते, गवर्नर को संविधान के दायरे में रह के काम करना होता है। इसके जवाब में जगदीप धनखड़ कहते हैं संविधान के आर्टिकल 159 के अंतर्गत ये मेरी ड्यूटी है संविधान को प्रोटेक्ट करना, प्रिजर्व करना, डिफेंड करना, और मैं अपने इस मैंडेट के तले ही काम कर रहा हूं। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो ये बात सही है, वेस्ट बंगाल में अभी कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन ठीक नहीं है और लैंड ऑर्डर संबंधित भी काफ़ी सारे ऐसे केसेस सामने आए हैं जिनसे लगता है कि पॉलिटिकल राइवलरी पीक पर है और पॉलिटिकल किलिंग्स भी हो रही हैं वेस्ट बंगाल में। बट गवर्नर का इस प्रकार से एक्टिविस्ट रोल प्ले करना, इससे तो हमारी संविधान की जो वैल्यूज़ हैं वो डाइल्यूट ही होती हैं, मजबूत नहीं होती हैं, क्योंकि वेस्ट बंगाल की सरकार जैसे काम कर रही है उसका विरोध करना अपोजिशन का काम है, ना कि गवर्नर का। इसके अलावा भी पिछले कुछ महीनों में दूसरे स्टेट्स में भी गवर्नर की भूमिका पर सवाल उठे हैं। जैसे महाराष्ट्र में बिल्कुल सुबह सुबह देवेंद्र फडणवीस ने शपथ ली थी मुख्यमंत्री पद की, हालांकि बाद में उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। तो अब देखो, हम गवर्नर से संबंधित जो इश्यूज इमर्ज होके आते हैं उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं थोड़ा बेसिक्स के साथ। गवर्नर देखो हेड ऑफ स्टेट होते हैं, सारे के सारे एग्जीक्यूटिव एक्शंस किसी भी स्टेट में लिए जाते हैं गवर्नर के नाम पे। गवर्नर एक्शंस को एग्जीक्यूट करते हैं या तो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली संविधान के अनुसार। हमारे फेडरलिज्म के मॉडल में देखो गवर्नमेंट के दो लेवल्स हैं, एक स्टेट में और दूसरा यूनियन में। यूनियन में आपको पता है एग्जीक्यूटिव के हेड होते हैं प्रेसिडेंट, जबकि स्टेट में प्रेसिडेंट के हेड होते हैं गवर्नर। जिस प्रकार से देखो यूनियन में प्रेसिडेंट होते हैं वो नॉमिनल हेड होते हैं, उसी प्रकार से स्टेट में गवर्नर भी नॉमिनल हेड होते हैं। रियल हेड यूनियन में होते हैं प्रधानमंत्री और रियल हेड स्टेट में होते हैं चीफ मिनिस्टर। तो कहने का एसेंस ये हुआ, हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम को एडोप्ट किया है ना सिर्फ यूनियन लेवल पे बल्कि स्टेट लेवल पे भी। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है, गवर्नर की जो पोजीशन है वो सेम टू सेम प्रेसिडेंट के बराबर नहीं है। अगर देखो हम कंपेयर करें गवर्नर को प्रेसिडेंट के मुकाबले में, मतलब आप एक तरफ रखो प्रेसिडेंट पीएम के मुकाबले में और दूसरी तरफ रखो गवर्नर सीएम के मुकाबले में, तो रिलेटिव टर्म्स में गवर्नर की जो पोस्ट है वो ज़्यादा पावरफुल है सीएम के अगर सामने रखें, और जबकि प्रेसिडेंट की पोस्ट उतनी पावरफुल नहीं है अगर हम पीएम के सामने रखें। यूं कहा जाता है प्रेसिडेंट तो सिर्फ एक प्रधानमंत्री का रबर स्टैंप के तौर पे काम करते हैं, जबकि स्टेट में गवर्नर के पास फिर भी कुछ डिस्क्रिशनरी पावर होती है, लेकिन प्रेसिडेंट के पास उतनी डिस्क्रिशनरी पावर नहीं होती है। सरकारिया कमीशन का कहना है गवर्नर जो है वो इंडिया के फेडरलिज्म के मॉडल में एक प्रकार से लिंचपिन का काम करते हैं। लिंचपिन का मतलब आप समझ सकते हो बैकबोन, मतलब इंडिया के फेडरलिज्म के मॉडल में गवर्नर जो है एक प्रकार से बैकबोन है, लिंचपिन है। ऐसा क्यों कहा जाता है सरकारिया कमीशन के द्वारा? क्योंकि गवर्नर देखो एक कम्युनिकेशन चैनल का काम करते हैं। स्टेट में जो कुछ घटित हो रहा है उसके बारे में सारी जानकारी गवर्नर देते रहते हैं यूनियन को। दूसरा, यूनियन के पर्सपेक्टिव को लेकर आते हैं गवर्नर स्टेट लेवल पे। तीसरा, स्टेट की जो भी एस्पायरेशंस होती हैं वो सारी एस्पायरेशंस गवर्नर पहुंचाते हैं यूनियन तक। तो एक इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन चैनल का काम करते हैं गवर्नर, ऐसा बोला गया सरकारिया कमीशन के द्वारा। लेकिन देखो कुछ एक्सपर्ट्स ऐसे भी हैं जो कहते हैं एक्चुअल प्रैक्टिस में गवर्नर जो हैं वो स्टेट में यूनियन के एजेंट के तौर पे काम करते हैं, यूनियन के आईज एंड ईयर्स के तौर पे काम करते हैं गवर्नर स्टेट में। फेमस सेकुलर हैं पॉल ब्रास, इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट बात कही। इन्होंने कहा देखो इंडिया के संविधान का जन्म उम्मीद के एटमॉस्फेयर में नहीं हुआ था। जब इंडिया के संविधान का जन्म हुआ था तो उस समय डर का माहौल था, सिसेशनिस्ट टेंडेंसीज जो थी वो विभिन्न सेक्शंस में थी और डर था कि देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी कहीं टूट ना जाए। तो उस उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भारत के संविधान का निर्माण किया गया था। अब सोच के देखो जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में जो वहां पे चुनी हुई सरकार है, अगर वो देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी के खिलाफ काम करने लगे तो कम से कम वहां पे गवर्नर होंगे। गवर्नर यूनियन की आंख और कान बन के देखेंगे क्या जो चुनी हुई सरकार है वो स्टेट के खिलाफ जाके काम कर रही है, क्या वो संविधान के खिलाफ जाके काम कर रही है। अगर ऐसा होता है तो गवर्नर तुरंत बताएंगे यूनियन को कि देखो संविधान के हिसाब से वहां पे गवर्नमेंट नहीं चल रही है। उसी प्रकार से जब देश आज़ाद हुआ था तो कई सारे नॉर्थ ईस्ट में, साउथ इंडिया में सिसेशनिस्ट टेंडेंसीज काफ़ी ज़्यादा थी, तो डर था कहीं चुनी हुई सरकार भी यूनियन के खिलाफ यानी संविधान के खिलाफ जाके ना काम करने लगे। तो गवर्नर की पोस्ट उस लिहाज से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी इन सब चीज़ों को मॉनिटरिंग में। लेकिन देखो धीरे धीरे सिसेशनिस्ट टेंडेंसीज तो हमारे देश में कम हो गई, लेकिन गवर्नर की पोस्ट को इस्तेमाल किया जाने लगा यूनियन के द्वारा अपने इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए। सोली सोराबजी एक बहुत ही रिस्पेक्टेड वकील हैं, इनका कहना है गवर्नर एक सेज है, सेज मतलब ऋषि है या फिर सेबोटर है। सेबोटर का मतलब होता है नुकसान पहुंचाने पहुंचाने वाला। मतलब इन्होंने क्वेश्चन रेज किया है क्या वास्तव में गवर्नर की पोस्ट हमारे देश के फेडरलिज्म में ऋषि की है, लिंचपिन की है, या फिर वो सेबोटर हैं, फेडरलिज्म के मॉडल को नुकसान पहुंचाने वाले हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की वैल्यूज के अगेंस्ट जाकर काम करने वाले हैं। क्वेश्चन रेज इनके द्वारा किया जाता है सोली सोराबजी के द्वारा। जम्मू एंड कश्मीर में गवर्नर की पोस्ट का मिसयूज एक बड़ी शिकायत रहती है वहां पे जो सरकारें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखो ये रोज रेज होता है कि यूनियन गवर्नमेंट गवर्नर की पोस्ट का मिसयूज करती कैसी हैं।
बहुत सारे मैकेनिज्म्स हैं यूनियन गवर्नमेंट के पास जिसकी सहायता से वो गवर्नर की पोस्ट का मिसयूज कर लेती हैं। सबसे पहले गवर्नर के पास कुछ डिस्क्रिशनरी पावर होती है। दूसरा, गवर्नर की जो अपॉइंटमेंट है उसको कंट्रोल किया जाता है यूनियन के द्वारा और जो रिमूवल है वो भी यूनियन गवर्नमेंट के हाथ में होता है। सबसे पहले हम डिस्क्रिशनरी पावर्स की बात करते हैं। आर्टिकल 163 ये कहता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के हेड होंगे सीएम, जिनकी एड एंड एडवाइस से गवर्नर काम करेंगे, सिर्फ उन सिचुएशंस को छोड़ के जहां पे गवर्नर को अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का इस्तेमाल करना है। आर्टिकल 163 में यह भी लिखा हुआ है कि गवर्नर अगर अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का इस्तेमाल करते हैं तो उसको चैलेंज नहीं, नहीं किया जाएगा कोर्ट में, सिर्फ इस ग्राउंड पे कि गवर्नर को ये नहीं करना चाहिए था या फिर वो नहीं करना चाहिए था। डिस्क्रिशनरी पावर जो है वो गवर्नर के डिस्क्रिशन पे डिपेंड करती हैं। अब मैं आपसे एक सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं, डिस्क्रिशनरी पावर है क्या? मैं आपसे पूछता हूं गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर क्या है, तो इस स्टेटमेंट से क्या मतलब है? इस स्टेटमेंट से मतलब देखो ये है, डिस्क्रिशनरी पावर वो पावर है जो गवर्नर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस से इस्तेमाल नहीं करते हैं। गवर्नर अपने आप से डिसीजन लेते हैं कि क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में, तो उस पावर को कहा जाता है डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ गवर्नर। तो क्या गवर्नर की जो डिस्क्रिशनरी पावर है वो डेमोक्रेसी की स्पिरिट के अगेंस्ट है, रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट है? क्योंकि देखो गवर्नर चुने हुए तो है नहीं, उनको अपॉइंट किया गया है और चीफ मिनिस्टर जो होते हैं उनको जनता द्वारा चुना गया है। तो क्या गवर्नर के हाथों में डिस्क्रिशनरी पावर देना ये डेमोक्रेसी की स्पिरिट के अगेंस्ट है या फिर रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट है? इसके जवाब में देखो ये कहा जा सकता है नहीं, ये रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट नहीं है। अगर गवर्नर अपनी डिस्क्रिशनरी पावर को प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग यूज करते हैं, आर्बिट्रेरी मैनर में इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो गवर्नर को जो डिस्क्रिशनरी पावर दी गई है वो एक प्रकार से सेफ्टी वाल्व का काम करती है। लेकिन डिस्क्रिशनरी पावर को बहुत ही ज्यादा सावधानी के साथ यूज करने की आवश्यकता है गवर्नर को। ये सारे आर्टिकल्स हैं जब गवर्नर के पास डिस्क्रिशनरी पावर होती है, मतलब इन सब आर्टिकल्स के according governor council of ministers की एड एंड एडवाइस से काम करें कोई जरूरी नहीं, अपने खुद से भी डिसीजन ले सकते हैं गवर्नर इन सभी आर्टिकल्स के अकॉर्डिंग, यानी इन सभी आर्टिकल्स में डिस्क्रिशनरी पावर है गवर्नर के पास। इन सभी आर्टिकल्स के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। आर्टिकल 174 पावर देता है गवर्नर को स्टेट असेंबली को समन करने की, प्रोरोग करने की और डिसॉल्व करने की। 175 आर्टिकल के अनुसार मैसेज सेंड किया जा सकता है गवर्नर के द्वारा असेंबली में, और साल में पहला जो सेशन ऑर्गेनाइज होता है असेंबली का उसको संबोधित किया जाता है गवर्नर के द्वारा। आर्टिकल 200 के अनुसार गवर्नर के पास पावर है बिल को एसेंट दें या फिर बिल अपनी जो एसेंट है उसे विदहोल्ड करें।
और आर्टिकल 201 ये भी पावर देता है गवर्नर को कि वो बिल को प्रेसिडेंट की रिजर्वेशन के लिए रख सकते हैं। आर्टिकल 356 पावर देता है गवर्नर को कि वो स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगाने के लिए रिकमेंडेशन दे सकते हैं यूनियन गवर्नमेंट को। और इसके अलावा सबसे लास्ट में सिचुएशनल डिस्क्रिशनरी पावर, जैसे हंग असेंबली अगर आती है तो कौन सी पार्टी को सबसे पहले इनवाइट किया जाएगा। कुछ समय पहले मणिपुर में, गोवा में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी को नहीं इनवाइट किया गया, तो इस पर भी काफ़ी हाहाकार मची थी कि मतलब ये गलत है, ट्रेडिशन के अगेंस्ट है। जनरली गवर्नर सबसे सिंगल लार्जेस्ट पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी को ही सरकार बनाने के लिए इनवाइट करते हैं। तो यहाँ पे डिस्क्रिशनरी पावर होती है गवर्नर के पास। लेकिन देखो इन डिस्क्रिशनरी पावर्स का बहुत बार गवर्नर्स के द्वारा गलत इस्तेमाल किया गया है। तो ये पूरी लिस्ट है कब कब, उन्नीस सौ बावन में तमिलनाडु के गवर्नर के द्वारा, उन्नीस सौ सत्तावन में केरल के गवर्नर के द्वारा, चौरासी में आंध्र प्रदेश के गवर्नर के द्वारा। चौरासी में क्या हुआ था, आंध्र प्रदेश के सीएम एनटीआर गए थे विदेश इलाज करवाने के लिए, तो पीछे से गवर्नर ने असेंबली को डिसोल्व कर दिया था। तो गवर्नर ने अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का मिसयूज किया था। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में उत्तर प्रदेश के गवर्नर ने अपनी पावर्स का मिसयूज किया। ये पूरी लिस्ट है, दो हज़ार छह में भी, दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार सोलह में और दो हज़ार सत्रह में भी। थोड़ा थोड़ा अगर इनके बारे में हम जानें, तमिलनाडु के गवर्नर ने पर्सनल इनिशिएटिव लिया था ये इंश्योर करने के लिए कि कम्युनिस्ट सत्ता में ना आए उन्नीस सौ बावन में, तो उन्होंने अपनी पावर्स का गलत इस्तेमाल किया। उन्नीस सौ सत्तावन में केरल के गवर्नर ने असेंबली को गलत तरीके से डिसोल्व कर दिया। तो ये पहला तरीका था, पहला मतलब ऐसा इंस्टांस था कि गवर्नर ने आर्टिकल 356 के कंटेक्स्ट में अपनी पावर्स का गलत इस्तेमाल किया। आंध्र प्रदेश का केस हमने डिस्कस किया, आंध्र प्रदेश के सीएम गए थे एनटीआर इलाज करवाने के लिए, पीछे से गवर्नर ने असेंबली को डिसोल्व कर दिया। उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ अट्ठासी में क्या हुआ था, गवर्नर रमेश भंडारी, इन्होंने कल्याण सिंह गवर्नमेंट को सैक कर दिया था, मतलब हटा दिया था, और उसकी जगह जगदम्बिका पाल को सीएम बनाया था बिना किसी फ्लोर टेस्ट के, मतलब बहुमत साबित किया नहीं गया, उससे पहले ही जगदम्बिका पाल को सीएम बना दिया गया था गवर्नर रमेश भंडारी के द्वारा, और कल्याण सिंह गवर्नमेंट को बर्खास्त करके। इसके बाद ये केस गया सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा एक कंपोजिट फ्लोर टेस्ट कंडक्ट करवाया जाए और उस कंपोजिट फ्लोर टेस्ट की सहायता से यह पता लगाया जाए कि एक्चुअल में बहुमत है किसके पास। अगर जगदम्बिका पाल को बहुमत मिलता है तो उन्हें सीएम बनाया जाए, अगर कल्याण सिंह को बहुमत मिलता है तो उन्हें सीएम बनाया जाए। तो कंपोजिट फ्लोर टेस्ट कंडक्ट करवाया जाए, ऐसा बोला गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस पूरे केस में।
2006 में गवर्नर बूटा सिंह ने इलेक्शन के तुरंत बाद असेंबली को डिसॉल्व कर दिया था। इवन पहला सेशन कंडक्ट भी नहीं हुआ था। बूटा सिंह ने कहा कि मुझे डर है हॉर्स ट्रेडिंग यानी विधायकों की खरीद फरोख्त हो सकती है, क्योंकि उस समय किसी को बहुमत नहीं आया था। तो ये कहते हुए पहले सेशन से पहले ही बूटा सिंह ने असेंबली को डिसॉल्व कर दिया था। अरुणाचल प्रदेश में 2016 में गवर्नर ने आंध्र प्रदेश असेंबली के सेशन को प्रीपोन कर दिया। एक महीना पहले ही कंडक्ट करवाने का आदेश दिया गवर्नर ने अरुणाचल प्रदेश की असेंबली के सेशन को, लेकिन मामला गया सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट ने इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया। उसके बाद देखो 2016 में उत्तराखंड के गवर्नर ने आर्बिट्ररी रूप से उत्तराखंड की असेंबली को डिसॉल्व कर दिया और ये भी केस गया था सुप्रीम कोर्ट के पास और सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में फिर से असेंबली को रीइंस्टेट करने का आदेश दिया था। मणिपुर और गोवा में क्या हुआ था? कन्वेंशन के अगेंस्ट जाते हुए गवर्नर ने सिंगल लार्जेस्ट पार्टी को इनवाइट नहीं किया था सरकार बनाने के लिए, तो ये भी एक प्रकार से डिस्क्रिशनरी पावर का मिसयूज था। कैसे गवर्नर का जो पद है उसे रिफॉर्म किया जाए? देखो ये रियलाइज किया जा चुका है पिछले कुछ सालों में, जब तक कि गवर्नर की अपॉइंटमेंट और रिमूवल यूनियन गवर्नमेंट के पास रहेगा तब तक गवर्नर की जो पोस्ट है उनका मिसयूज होता रहेगा। अब देखो जिस पर्सन को यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया गया है तो वो यूनियन गवर्नमेंट के इशारे पर ही काम करेंगे ना। अगर उस पर्सन को को रिमूव करने की जो पावर है यूनियन गवर्नमेंट के पास, तो उनको डर रहेगा कि मुझे कहीं कभी भी रिमूव किया जा सकता है या फिर मेरी कभी भी ट्रांसफर की जा सकती है, तो वो यूनियन गवर्नमेंट के इशारे पर ही काम करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं गवर्नर की अपॉइंटमेंट सिस्टम में किस प्रकार का सुधार किया जाए। अभी देखो गवर्नर को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा और ये यूनियन एग्जीक्यूटिव की सोल डिस्क्रिशन है, क्योंकि प्रेसिडेंट तो आपको पता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस से काम करते हैं, तो मतलब यूनियन एग्जीक्यूटिव की मर्जी चलती है किसको किस स्टेट में गवर्नर के पद पर अपॉइंट करना है। संविधान में सिर्फ दो ही क्वालिफिकेशंस बताई गई हैं गवर्नर की, एक सिटीजन ऑफ इंडिया, दूसरा 35 साल की आयु होनी चाहिए। कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में जब डिबेट चल रही थी तो उस समय पंडित ठाकुर दास भार्गव ने पंडित नेहरू को चेतावनी दी थी कि आप गवर्नर की इंस्टीट्यूशन के प्रति इस प्रकार की कैजुअल अप्रोच मत अपनाइए, साफ साफ बताइए संविधान में क्या क्वालिफिकेशन हो सकती है और जो अपॉइंटमेंट और रिमूवल का तरीका है उसे भी और ज़्यादा रिफाइन कीजिए। इसके जवाब में पंडित नेहरू ने एश्योरेंस दिया था, मतलब एक प्रकार से समझाने का प्रयास किया था, असेंबली को विश्वास दिलाने की कोशिश की थी। सिर्फ एमिनेंट पर्सन यानी जो विख्यात पर्सन्स हैं उनको ही गवर्नर की पोस्ट पे अपॉइंट किया जाएगा। वो पर्सन्स जिनका कोई एक्टिव पॉलिटिकल बैकग्राउंड है या फिर एक्टिव एडमिनिस्ट्रेटिव बैकग्राउंड है उनको गवर्नर की पोस्ट पर अपॉइंट नहीं किया जाएगा।
लेकिन एक्चुअल में इस प्रैक्टिस को देखो अपना नहीं, अपनाया नहीं जा सका। पार्टी के लोयलिस्ट को, पार्टी के लीडर्स को विभिन्न राज्यों में गवर्नर की पोस्ट पर अपॉइंट कर दिया जाता है, जो रिजेक्टेड पॉलिटिशियन होते हैं या फिर सिविल सर्वेंट होते हैं, और कभी कभार तो जजेस को भी गवर्नर की पोस्ट पर अपॉइंट कर दिया जाता है। जैसे former chief justice of India को केरल का गवर्नर अपॉइंट किया गया था। अब हम कुछ सजेशंस के बारे में जानते हैं। दो मेन सजेशंस हैं। एक तो देखो राजा मन्नार कमेटी गठित की गई थी तमिलनाडु के द्वारा, और दूसरा पुंछी कमीशन के सजेशंस गवर्नर के संदर्भ में। पहले हम बात करते हैं राजा मन्नार कमेटी ने क्या सजेशंस दिए गवर्नर की अपॉइंटमेंट के कंटेक्स्ट में। राजा मन्नार कमेटी को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था तमिलनाडु की सरकार के द्वारा, और इस कमेटी ने अपने सजेशन में कहा गवर्नर को अपॉइंट करने से पहले चीफ मिनिस्टर से कंसल्टेशन जरूरी होनी चाहिए, और अगर चीफ मिनिस्टर किसी पर्सन को लेके संतुष्ट नहीं है कि इस पर्सन को गवर्नर की पोस्ट पर अपॉइंट किया जाए, तो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा उस केस में उस पर्सन को गवर्नर की पोस्ट पर ना अपॉइंट किया जाए। तो चीफ मिनिस्टर से कंसल्टेशन को अनिवार्य बनाने का सजेशन दिया गया था राजा मन्नार कमेटी के द्वारा। इसके बाद देखो बात आती है पुंछी कमीशन की। पुंछी कमीशन ने कहा था इंटर स्टेट काउंसिल के प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जा सकता है। एमिनेंट पर्सन्स की, यानी हमारे देश में विख्यात पर्सन्स की एक लिस्ट तैयार की जा सकती है, और जब भी किसी भी राज्य में वैकेंसी क्रिएट हो तो उस लिस्ट में से किसी एमिनेंट पर्सन को अपॉइंट कर दिया जाए उस राज्य में जहां पर वैकेंसी आई है गवर्नर की पोस्ट पर। पुंछी कमीशन ने यह भी कहा था, देखो अभी संविधान में जो क्वालिफिकेशन के बारे में लिखा गया है गवर्नर की क्वालिफिकेशन के बारे में, जैसे एमिनेंट पर्सन या फिर नो एक्टिव पॉलिटिकल बैकग्राउंड, ये सब चीजें देखो काफी वेग हैं। सीधा सीधा क्राइटेरिया होना चाहिए कि कौन गवर्नर की पोस्ट पे अपॉइंट किया जा सकता है, कौन नहीं किया जा सकता। तो इस संदर्भ में ब्लैक एंड व्हाइट में अगर चीजें हों, क्या क्राइटेरिया है क्या नहीं है, तो ज्यादा अच्छा है। क्राइटेरिया अभी वेग है, इसी वजह से यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा मिसयूज किया जाता है क्राइटेरिया को, और अपने फेवर के बंदों को, यानी अपने फेवर के, अपनी आइडियोलॉजी से संबंधित पर्सन्स को विभिन्न राज्यों में गवर्नर के तौर पे अपॉइंट कर दिया जाता है। नेक्स्ट देखो हम बात करते हैं गवर्नर की रिमूवल के बारे में। ये भी काफ़ी कंट्रोवर्शियल प्रोविजन है और इसका भी बार बार मिसयूज किया जाता है यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा। शुरुआत में हमने डिस्कस किया था कैसे जब सेंटर में गवर्नमेंट चेंज होती है तो वो विभिन्न राज्यों में पुरानी गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए गए जो गवर्नर होते हैं उन्हें भी हटाने का प्रयास करते हैं, काफ़ी बार डायरेक्टली और काफ़ी बार इनडायरेक्टली भी। जैसे 2014 में सत्ता चेंज हुई थी तो उस समय नई सरकार के द्वारा कोशिश की गई, पुरानी सरकार के द्वारा विभिन्न राज्यों में जो गवर्नर अपॉइंट किए गए थे उन्हें किसी ना किसी तरीके से हटा दिया जाए। वैसे देखो हमारे संविधान में लिखा हुआ है गवर्नर जो हैं वो प्रेसिडेंट की प्लेजर पे काम करते हैं, और प्रेसिडेंट आपको पता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस से काम करते हैं, तो इफेक्टिवली यूनियन एग्जीक्यूटिव की प्लेजर पे काम करते हैं गवर्नर। जैसे गवर्नर की अपॉइंटमेंट को यूनियन के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, उसी प्रकार से गवर्नर की जो रिमूवल है उसे भी यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। लेकिन देखो <coughs> सॉरी, इसी कंटेक्स्ट में एक केस है फेमस 2010 का, BP Singhal versus Union of India. इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पे कहा था जो ये प्लेजर का डॉक्ट्रिन है इसे तो चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। गवर्नमेंट को जब भी लगता है गवर्नर को हटाना है तो गवर्नमेंट के पास पावर होनी चाहिए गवर्नर को हटाने की, और अगर यूनियन गवर्नमेंट गवर्नर को मौका नहीं भी देती है तो भी इसमें कुछ गलत नहीं है। लेकिन इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी जोड़ा कि गवर्नर को आर्बिट्ररी ग्राउंड्स पे नहीं हटाया जा सकता। सामान्य सिचुएशन में गवर्नर को पूरा पूरा मौका दिया जाए कि वो अपनी टर्म को पूरा करें, अनटिल अनलेस उन्होंने कोई गलती नहीं की है, संविधान के खिलाफ जाके काम नहीं किया है, कोई कंपेलिंग सिचुएशन नहीं आ गई है, तब तक उनको अपनी पोस्ट से ना हटाया जाए, उनको पूरा मौका दिया जाए कि वो पाँच साल अपनी टर्म को पूरा करें। और पहले जो हुआ करता था, सेंटर में नई पार्टी आई तो गवर्नर को बर्खास्त कर दिया, सिर्फ ये कहते हुए कि ये जो गवर्नर हैं वो रूलिंग पार्टी की आइडियोलॉजी से इत्तेफाक नहीं रखते हैं, तो ये नहीं चलेगा, ऐसा साफ तौर पे बोला गया 2010 में BP Singhal versus Union of India case में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि एग्जीक्यूटिव अगर गलत डिसीजन लेते हैं, यानी मालाफाइड इंटेंशन के साथ किसी स्टेट में गवर्नर को बर्खास्त करते हैं, तो उस डिसीजन को चैलेंज किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट में। तो ये हमने बात की गवर्नर के रिमूवल के बारे में। अब देखो कुछ फेमस जजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट की गवर्नर के बारे में, जैसे Shamsher Singh case, Ram Jawaya case, Hargovind Pant versus Raghukul Tilak case 1979 का, Rameshwar Prasad versus Union Government of India 2006 का केस, और Nabam Rebia versus Union of India case 2016 का। शमशेर सिंह केस और राम जवाया केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक बात ये बोली थी, गवर्नर जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हैं, मतलब उनके पास कोई रियल पावर्स नहीं है। रियल पावर्स होगी सीएम के पास ही, गवर्नर के पास सिर्फ नॉमिनल पावर होगी। ये बोला गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा शमशेर की, शमशेर सिंह केस में और राम जवाया केस में। नेक्स्ट हम बात करते हैं हरगोविंद पंत वर्सेस रघुकुल तिलक केस, जिसका फैसला आया था 1979 में। इस केस में सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने सर्वसहमति से यह फैसला लिया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस जो है गवर्नर का, वो ये नहीं कहता कि गवर्नर जो है वो यूनियन गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं या फिर यूनियन गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट हैं। गवर्नर नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखो, ये बात सच है कि गवर्नर को अपॉइंट किया जाता है यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, लेकिन गवर्नर की जो पोस्ट है वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है। गवर्नर यूनियन गवर्नमेंट के ना तो एम्प्लॉई है और ना ही यूनियन गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट हैं। गवर्नर की जो पोस्ट है वो ऑफिस ऑफ डिग्निटी है। गवर्नर आंसरेबल नहीं है यूनियन गवर्नमेंट के। गवर्नर अपने आप से डिस्क्रिशनरी पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो यूनियन गवर्नमेंट के इशारों पर नहीं काम करेंगे, ऐसा साफ तौर पे बोला गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हरगोविंद पंत वर्सेस रघुकुल तिलक केस, जिसका जजमेंट आया 1979 में। नेक्स्ट देखो, Rameshwar Prasad versus union of government case, जिसका वर्डिक्ट आया 2006 में। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि पिछले कुछ सालों में गवर्नर की पोस्ट का बहुत ज़्यादा मिसयूज हुआ है और इस इंस्टीट्यूशन पे बहुत ज़्यादा अटैक भी किया गया है विपक्षी पार्टियों के द्वारा। आरोप लगता है गवर्नर पे कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंट के तौर पे काम करते हैं और बायस्ड होकर काम करते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा सीरियस मसला है, ऐसा बोला गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला कि गवर्नर का जो मेन रोल है वो संविधान के पहरेदार के रूप में है, यानी संविधान का सुरक्षा की जाएगी गवर्नर के द्वारा, ये उनका मेन रोल है। गवर्नर शपथ लेते हैं कि वो संविधान और कानून की सुरक्षा करेंगे, संविधान और कानून को प्रिजर्व करेंगे, डिफेंड करेंगे। यानी गवर्नर की जो शपथ है वो संविधान के प्रति है, कानून के प्रति है। गवर्नर का काम है अपने आप को डिवोट करना स्टेट के लोगों की सर्विस में। वो एक कम्युनिकेशन चैनल का काम भी करते हैं यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच। तो गवर्नर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है बहुत इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसलिए वो संविधान के रोल के हिसाब से अपना काम करें, संविधान में जो कुछ लिखा गया है उसके हिसाब से अपना काम करें, अनबाइस्ड होके वो यूनियन गवर्नमेंट के इशारों पर ना काम करें। सबसे लास्ट में है Nabam Rebia versus union of India case 2016 का। क्या हुआ था, अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर ने अरुणाचल प्रदेश की असेंबली के सेशन को एक महीना प्रीपोन कर दिया था। तो मामला पहुंचा था सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने अपने वर्डिक्ट में ये कहा था, देखो ये गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर पर नहीं डिपेंड करता है कि असेंबली सेशन को एक महीना पहले बुलाया जाए, सीएम की एडवाइस पे डिपेंड करता है कब गवर्नर असेंबली सेशन को बुलाएंगे। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस वर्डिक्ट में यह भी कहा था स्टेट असेंबली के ओम्बड्समैन यानी स्टेट असेंबली में जो विधायक हैं उनकी कुछ समस्या हो उनको एड्रेस करने का काम गवर्नर का नहीं है, ना ही गवर्नर का काम स्पीकर को एडवाइस देना है या फिर स्पीकर को गाइड करना है। स्पीकर का मेंटर नहीं है गवर्नर, ये सब बातें बोली गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा Nabam Rebia versus Union of India case 2016 में। लास्ट में अगर देखो हम समराइज करें तो सोली सोराबजी की बुक का नाम है गवर्नर सेज और सेबोटर, जिसमें गवर-, सोली सोराबजी ने कहा है गवर्नर देखो बहुत ही अच्छा काम कर सकते हैं अगर वो अच्छा गवर्नर हैं, लेकिन गवर्नर फेडरलिज्म को और संविधान को, लोकतंत्र को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं अगर वो खराब गवर्नर हैं। सरकारिया कमीशन ने कहा था कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का लिंचपिन है गवर्नर, लिंचपिन मतलब बैकबोन, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के बैकबोन के तौर पे काम करते हैं गवर्नर, ऐसा बोला गया था सरकारिया कमीशन के द्वारा। पुंछी कमीशन ने यह कहा था गवर्नर की पोस्ट की जो इंपॉर्टेंस है हाल फिलहाल में और भी ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि कम्युनल वायलेंस पिछले कुछ सालों में ज़्यादा होने लगा है और नई नई इंटरनल सिक्योरिटी संबंधित थ्रेट्स इमर्ज होकर आई हैं, तो इस सिचुएशन में गवर्नर का जो रोल है वो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। लास्ट में व्यू है हमारे पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का। इन्होंने गवर्नर्स की कॉन्फ्रेंस में चार मंत्र दिए थे गवर्नर्स के लिए। उन्होंने सबसे पहला मंत्र दिया था, गवर्नर को बोला था you are the sole जज of what is right and what is wrong. आप अकेले जज हो जो डिसाइड करोगे सिचुएशन के हिसाब से क्या गलत है क्या सही है। आपको यह देखना होगा कंट्री के हित में क्या है। आपको अपनी जजमेंट देते वक्त यह भी देखना होगा संविधान का मैंडेट क्या कहता है। और सबसे लास्ट में आपको यह भी कंसिडर करना होगा, ये आपकी ऑब्लिगेशन है ये समझना कि लोग आपसे एक्सपेक्ट क्या करते हैं। तो ये चार मंत्राज दिए गए थे पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा गवर्नर्स की कॉन्फ्रेंस में। तो इस प्रकार से हमने गवर्नर के इश्यू को डिटेल से रिवाइज कर लिया। अब हम आगे चलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारा आर्टिकल डेटा प्रोटेक्शन से संबंधित एक कमेटी के बारे में है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में सरकार के द्वारा एक कमेटी गठित की गई थी इन्फोसिस के को फाउंडर क्रिस गोपालाकृष्णन की अध्यक्षता में। कमेटी को गठित करने का मकसद ये था कि जो नॉन पर्सनल डेटा है, नॉन पर्सनल डेटा देखो वो डेटा होता है जिसकी सहायता से किसी इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता, जैसे नेम, सेक्स, ऑक्यूपेशन, एड्रेस, इस प्रकार का जो डेटा है इसकी सहायता सहायता से किसी इंडिविजुअल को तो आइडेंटिफाई किया जा सकता है ना, बट नॉन पर्सनल डेटा की सहायता से इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता। और कमेटी जो गठित की गई थी उसको ये रिकमेंड करना था इस नॉन पर्सनल डेटा का किस प्रकार से इस्तेमाल हो सकता है, कैसे इसका रेगुलेशन होना चाहिए। तो इस कमेटी ने 12 जुलाई को अपना एक फ्रेमवर्क पब्लिक डोमेन में रखा, उसी को क्रिटिसाइज किया जा रहा है राइटर के द्वारा। कमेटी कहती है नॉन पर्सनल डेटा को रेगुलेट करने के लिए इकोसिस्टम में जो स्टेक होल्डर्स हैं पहले उनको डिफाइन करना जरूरी है। तो सबसे पहले डिफाइन किया जाता है डेटा प्रिंसिपल्स को। डेटा प्रिंसिपल इंडिविजुअल हो सकते हैं, कंपनीज हो सकती हैं, कम्युनिटीज हो सकती हैं। राइटर ये बोलते हैं देखो इंडिविजुअल के राइट्स या फिर कंपनीज के राइट्स और जो रोल्स हैं वो तो पता है, बट कम्युनिटी का जो आइडिया है वो नए तरीके से इंट्रोड्यूस किया गया है एज ए डेटा प्रिंसिपल और ये काफ़ी ज़्यादा वेग है। एग्जाम्पल भी दिया गया है कम्युनिटीज़ का, जैसे नेबरहुड में सिटीजन ग्रुप्स। लेकिन बात देखो ये है कम्युनिटी के क्या राइट्स होंगे, फंक्शन क्या होगा कम्युनिटी का, इस बारे में कुछ भी नहीं डिफाइन किया गया है कमेटी में। दूसरे नंबर पे डेटा कस्टोडियंस को डिफाइन किया गया है। डेटा कस्टोडियन वो एंटिटीज या वो लोग जो डेटा को कलेक्ट करते हैं, स्टोर करके रखते हैं, प्रोसेसिंग करते हैं और डेटा का इस्तेमाल करते हैं इस प्रकार से जो कि बेस्ट इंटरेस्ट में हो। ये डिटेल्स भी काफ़ी ज़्यादा वेग हैं क्योंकि ये स्पेसिफाई नहीं किया गया है कम्युनिटी कम्युनिटी के द्वारा रिलीज किए गए फ्रेमवर्क में कि डेटा कस्टोडियन क्या गवर्नमेंट हो सकती है या फिर सिर्फ प्राइवेट कंपनीज हो सकती हैं, और बेस्ट इंटरेस्ट का क्या मतलब है। तो डिटेल्स बिल्कुल क्लैरिफाई नहीं है, एम्बिगुअस है। ना ही ये क्लैरिफाई किया गया है कम्युनिटीज कैसे कस्टोडियन के साथ एंगेज करेंगी। ये सजेस्ट किया गया है कमेटी ने कि डेटा कस्टोडियन जो है वो डेटा को मोनेटाइज कर सकती हैं, मतलब डेटा की सहायता से कुछ पैसा कमा सकती हैं, कॉमर्शियली डेटा का इस्तेमाल किया जा सकता है। बट देखो ये प्रॉब्लमेटिक है, क्यों? क्योंकि कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा कस्टोडियंस का डेटा प्रिंसिपल कम्युनिटीज के साथ। उसके बाद डेटा ट्रस्टीज की बात की जाती है, डेटा ट्रस्टीज को डिफाइन किया जाता है। ट्रस्टीज गवर्नमेंट हो सकती हैं, सिटीजन ग्रुप्स हो सकते हैं, यूनिवर्सिटीज हो सकती हैं। लेकिन वही बात, डेटा प्रिंसिपल कम्युनिटीज और ट्रस्टीज के बीच क्या रिलेशनशिप होगी ये क्लियर नहीं है। कुल मिलाकर राइटर ये कहना चाहते हैं कमेटी ने जो फ्रेमवर्क रिलीज किया है वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। कमेटी को पब्लिक के साथ कंसल्ट करना चाहिए था, सिंपल फ्रेमवर्क बनाने के लिए एक्सपर्ट्स के साथ कंसल्ट करना चाहिए था, बट अभी जो फ्रेमवर्क रिलीज हुआ है इसमें बहुत सारी कमियां हैं। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया डेटा प्रोटेक्शन से संबंधित कमेटी की रिपोर्ट के बारे में। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.